हेलो गाईज कैसे हैं आप सब और आज इस वीडियो में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आज इस वीडियो के अंदर मैं फाइनली बात करने जा रहा हो सामसंग के गलेक्सी M सीरीज के बारे में हमारे पास बहुत से लीक्स आज चुके हैं गलेक्सी M के बारे में रहा हम लोगों को यह पता चल चुक है कोंगों कोंसे डिवाइस आने वाले हैं तो सबसे पहला होगा यार गलेक्सी M10, सेकिंड होगा गलेक्सी M20 and थर्ड होगा गलेक्सी M30 एनका इस क्या पता आगे और सीरीज निकाल जाएं सामसंग करता है बट अभी जो यह तीन सीरीज जानवरी के अंदर मेरे को लगता है होफ़ुली रिलीज हो जाएंगी एनका इस दितनी भी सीरीज निकाल रहे हैं सामसंग वो इंडिया एक्स्क्लूसिव है तो आप लोग को यह जो पूरा फोनों का ऐसे लुफ्ट है मजा है वो इंडिया के अंतर देखने को मिल जाएगा अभी आप बात करूं सबसे पहले स्म सामसंग गलेक्सी M10 होने वाला है वो यार एक काफी अच्छा डिवाइस होगा और हाँ एक बात मैं बता दूँ जितनी भी डिवाइस अब निकाल रहा है सामसंग एक चीज को ध्यान में रखते हो निकाल रहा है लेकिन जितनी मैंने भी तक स्पेसिफिकेशन पड़ी है न स्क्राइब की बैटरी देखने मिलेगी जो स्क्राइब और फुल एजी प्लस डिस्प्ले देखने मिल जाएगा आपको इस फोन के अंदर साथ यहां पर प्रॉसेसर वह बताया जा रहा है कि एक्सीनोस का 7870 प्रॉसेट हो सकता है अन्गे स्क्राइब आपको अच्छी प्रॉसेसर के उपर ही आता है तो यहां पर आपको स्नाप्टन कोई भी प्रॉसेसर देखने हो नहीं मिलने वाला चाहिए फिर आप गलेक्सी एस नाइन ले लो सभी के अंदर एक्सीनोस के प्रॉसेसर है चाहिए फिर टॉप एंडो 6932GB की स्टोर देखने मिल जाएगी जो अब यह फोन आएगा जबी पता चलेगा बागी आपे दो चार फोटो ज्यांव लीक होके आई और बताया जारा है कि डिजाइन होगा इस फोन अच्छा होने वाला है क्योंकि इस वी शेप्ट नॉच अब यहार पता नहीं पता नहीं अपना एगा बटे ट्रेंट जैसा हो होके ही है वह है इनका जो सपोर्ट पर इस फोन का जो है मेंचन हो रहा है SM M1055-DS तो यह इसका मोडल नमबर महाँ पर मेंचन हुआ है और काफी दो बताया जारे कि M10 होगा देखते हैं यह फोन कब तक आ जाता है मिलेगी 6.13 इंचिस की डिस्पले है इसके दर Bluetooth 5.0 का आपको सपोर्ट देखने हो मिल जाएगा साइसे इसके अंदर भी आर बताया जारे कि Exynos का 7870 चिपसेट हो सकता है बट एक चीज और यहां पर मेंचन है कि इस फोन के दर आप लोग देखने हो मिल सकता 7904 चिपसेट जो कि अभी बहुत ही लेटस प्रसेदर स्यामसंगी तरफ से मिट्रेट सेंगमेंट के लिए जो अगर वह लग जाता तो काफी दर प्रफॉर्मंस जो इस फोन की बूस्ट हो जाएगी आप लोगो देखने हो मिलेगा पीछी साइड में सेंसर और सामने सेलफी सेंसर वह बिल्कुल भी पता नहीं है कैसा होने वाला है बात करूं जो मुझे सबसेदा अच्छा लग रहा है क्योंकि इसके आप देखने मिलेगा काफी अच्छा बैटरी काफी अच्छी बैटरी काफी अच्छा डिजाइन और का काफी अच्छे क्यामरा तो यहां पर बात करो डिस्पले के तो 6.3 इंचे की डिस्पले देखने मिलेगी जो कि फुल एच्छी प्लस से डिलूशन देखने आप लोगों को एंच्छे नहीं प्लस फाइफ प्लस प्लस फाइब पक्सल्स के अब तर्टी मेंगा प्राइमरी ह होगा फाइब फाइब तो और जो है वाइड एंगल या फिर देखते हैं कैसा होता है तो बाकि यहां पर एक चीज़ और है कि जो आपकी सेल्फी कैमरा है वह सिक्सीन में अपक्सल का तो हां यह फोन थोड़ा मेरे को लग रहा है के पेबल कुछ अच्छी फोटो क्लिक करन है काफी ज्यादा होंगी क्योंकि सामसंग को पता है आप ज्यादा प्राइस रखेगा तो बिकरी खतम हो जाएगी फिल्कूल तो अभी तक रूमर्ड यह है कि 25,000 से नीचे होंगे सभी के प्राइस और 25,000 से नीचे अगर रहता है अगर मालों गलेक्सी जो एम ठर्टी है वह अप्रॉक्सीमेडली 17-18,000 का मिलता है तो हाँ अगर मैं कहूंगा हां सामसंग काफी अच्छा काम कर सकता है कि यह जो अफ्लाइन मार्केट है उदर सामसंग चलेगा और अगर 17-18,000 के अंदर यह मिलेगा तो बाई सामसंग दुबार से अपना जो मार्केट पेस है वो क्या लगता है आपको गलेक्सी M10, M20, M30 के बारे में और अगर आप लोगी मन में कोई साभी डाउट से इन फोन को लेके तो मुझे कमें क्लिके फटाफट से पताओ और मिलता हूं आपसे कल वाली एक ऐसी वीडियो के अंदर थैंक्स वोचिंग